हन जी दोस्तों कलास बार्मी दा हैगा वा हुन जर्नल इंगलिश दा पेपर 24 मार्चनू ता दोस्तों इस वीडियो दे विच असी पिछले साल दा पेपर असी सॉल्ब कर लिया वा पूरा ते हुन तो हड़ी त्यारी करा दांगे एहे वेरी वेरी इंपोर्टेंट प्रशन उ अगर दोस्तों तो हड़ी डिमांड आएगी ता फिर मैं 2017 था भी तो हनों एक पेपर सॉल्ब करा दूंगा जर्नल इंगलिश दा तो दोस्तों चलो इस वीडियो दे विच्छे आप आहे जर्नल इंगलिश दा एक जड़ा पेपर आ ठीक है एक होर गालत आं दे बिच रखे गया ओही ने क्योंकि important question ने बार बर रपीटी हों दे आता दोस्तों सबतों पहला पार्ट वन दे विच्छ अब्जेक्टिव टाइप question ने आठ मार्स दे जड़े इत्थे दित्ते हो यान ठीक है जी ता दोस्तों सबतों पहला प्रशिन की है कि the lesson on saying place is written by ठीक है जी मतलब दोस्तों आहा जड़ा तो हड़ा चेप्टर हा ठीक है जी on saying place है किसदे द्वारा लिख्या गया भा ता दोस्तों एदा अंसर तुसी देख साथ देओ the lesson on saying place is written by ag gardenier ठीक है जी ता दोस्तों देख साथ देओ एदा अंसर आजएगा अपना ag gardenier इसदा राइट अंसर हो जाएगा ठीक है तो दूसरा प्रशं दोस्तों की है चंदू in the barber trade union इस ठीक है यहनिकी दोस्तों दा barber trade union विच्चे चंदू की है ठीक है जी ता दोस्तो एधा अंसर भी तुस्सी यहां देख साथ देओं हां जी ता इधा आजगा दोस्तो आ बारबर बॉय ठीके जी ता दोस्तो हो नाइदा हैगा जड़ा एक मुंड़ा है ठीके जा बारबर बॉय अगला दोस्तो प्रशन की है हां जी you have to do it change the boys choose the correct answer ठीके जी यह to have to do it ता इधा आएगा दोस्तो it has to be done by you to be done by you ता दोस्तो एह वड़ा प्रशन अपना है बिल्कुल correct होएगा it has to be done by you ठीके जी एक वरी देख लो आही है ना एक वरी चंगी तरा हां जी बिल्कुल दोस्तो आही है ठीके जी ता इधा अंसर दोस्तो हो जाएगा मतलब दो पराजड आएगा किता जाना है ठीके जी अगला प्रशन है दोस्तो what did Philip want to become instead of a musician ठीके जी यनकि फिलिप एक संगीत कार दी बजाए की बनना 14 ता दोस्तो एधा अंसर भी तुस्तो आ देख साथ देओ हां जी ता आ देखो दोस्तो एधा आएगा दोस्तो आ बेकर ठीके जी आदेखो दोस्तो एधा अंसर आजाएगा अगला प्रशन दोस्तो की है what did harcune displayed the crowd ठीके जी यनकी दोस्तो जीड़ा अपना harcune ने पीड़नू की दिखाया ठीके जी ता एधा अंसर भी आपपा देख लिने है आधा दोस्तो आसी पहला ही जीड़ा हैगा टेकला के रख्या आदेखो लोगा अप्शन सही होएगा हाँ जी डिस्पलेड अब लीड़नू कून भगंड वाली अंगल जड़ी है कि या प्रदशित किती गई ठीके जीड़ा प्रशन दोस्तो होन की है the name of man Singh village was ठीके जीड़ा की ना सी ता दोस्तो एधा अंसर भी तुसी यहाँ देख सा चुहड काना पिंडदा नाम सीगा मान सिंग दे पिंडदा ठीके जी अगला प्रशन दोस्तों कि यह सक्सेस इस नॉट मेरली डैश विन अप्लाउज फिल इन दा ब्लैंक विद गरने ओ ठीके जी ता दोस्तों की है इस दा अंसर ता एबी असी दोस्तों लबल्या है आदको सक्सेस इस नॉट मेरली विन अप्लाउज फिल इन दा ब्लैंक विद गरने ओ ठीके जी ता अगला दोस्तों हुन अपना प्रशन की है हां जी वैन डिड़ थॉमस गो टू बैंक टू रिटर्न दा बैंक लोन ठीके जी ता दोस्तों एधा मतलब किया कि थामस बैंक दा करजा वापस कर लई बैंक कदो गया ता दोस्तों एधा अंसर तुसी यहां देख साधियों एवी असी लभ्या होया है ता दोस्तों आफटर टू विक्स यहनकी दोस्तों दो हपतेया वाद ठीके जी ता एधा अंसर दोस्तों एह वाला कॉरेक्ट हो दोस्तो पढ़के ना दे सवाला दे जिवाब देऊ ता देखो दोस्तो इन दा आफ्टर नून आ मैन अबाउट थाटी फाइब इयर्स प्लंप विद बाल्ड हैड एंड मॉडर हां जी पैसी जाना ए मैं लब लियाबा ठीके जी आ देखो आहां मैं लब भी लियाबा ता दोस्तो अपा तो अड़ी सिद्धे ही कॉस्चन अंसर देखांगे तेखो इन दा आफ्टर नून आ मैन अबाउट थाटी फाइब इयर्स ठीके जी ता देखो आही तो अड़ा सेम हैगा ठ ठीके जी ता दोस्तो मैं तो अनून मोटा मोटी दास दिना देखांगे मतलब इदेखो आही लिख्या है दोस्तो इंतियार कर रहा थी गा उसदे हाथ विचे दोस्तो एक सॉफ्टर वाली सीडी सी मैं उसनों जड़ाइगा जान ना सक्या पावे हो जानया पशानया पसंद सी मैंनू विकीन सी कि ओह अक्सर अपनी कलास विचे जड़ाइगा वकांस्त दिवर्तो करदा सी अजे भी मैं अंदाजा नहीं लगा सकदा कि ओह कौन है मैं तो हड़ा कलास दा हमेशा देर नल ओन वाला सीगा मैं हसना ठीक है जी ओह ही यह मतलब हसन जड़ा हुंद चलो आपा प्रशन उत्तर देख देए तन दोस्तो देखो पहला एदेविच प्रशन किया अपना हाव डिड दा निरेटर मेख आउट धयत हर वीजिटर वाज हसन ठीक है जी यहन की दोस्तों एदेविच एह मतलब हाद दोस्तो कि अपना कहानीकार ने केमें पता लग्या क कि उस दा हुए मेहमान हसन सी ठीके जी ता दोस्तो आ देखो एह अंसर अपना लभ्या होया ऐसी आदेखो आही प्रशन है न अपना हाँ जी अपना एथे वन वी मतलब चौथा प्रशन है एथे चौथे दा अंसर देख लो दोस्तो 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 उसने कहा कि उस दी क्लास विच्चे जड़ाएगा देरी नल और वाला मतलब आउंदा होंदा सी गाओ ही हसन है ठीके जी ता है इस दा अंसर हो गया त्युने दोस्तो दीसरा प्रशन देखो अपना कि इए हाँ जी ढूसर प्रशन आ देखो दूस्तो एथे अपना गिव जी अपना गिव इन दा शिम्पल इंगलिश था मीनिंग औफ अफ एनफ ऐनी टु अफ्झ संदा होया भाँ ठीके स्दू दोस्तों हेटा देते किसे भी जड़ेगा दो शब्दा दे साथ आरण अंगरेजी विच अर्थ दसो जी में कि दोस्तों आधेखो पलंप मॉडेरेटली ते अपना कॉंटी नियूज ठीके जी ता दोस्तों आधेखो एथे है ये भी दित्ता होया भा ठीके जी आपना गएखो प्लंप ठीके जी आप binds pa दोस्तों की आजाएगा देखो रो दोस्तों पलंप दोस्तों की होगा अपना एथे कर्वी logarith praw नल चल्वीड ठीके जी त drugर दोस्तों होगा थीर विचिए ने तोसरा जड़ा हैगा continuous धाध होया दोस्तो था हनू दिखा दिना जो खतके एक रहा धंके और थो कोंटिनुज धाध धूसतो फल्णकर धीituation wären आ जाएगा ता दो पुच्छा है जिगा अपानू ठीक है आपा दो कर ले बाकी moderately दा जड़ा हैगा तुसी यह मेनू दसना बाकी एदा की मितनी दिंगा ए तुसी मेनू कमेंट बाकस दसना पलंप दा आ जाएगा फैट continues दा आ जाएगा दोस्तो अपना अगला प्रेशन की है राइट ता नेम अफ दा राइटर हूँ एज रिटन दिस पैसेज आलसो गिव नेम अफ दा चैप्टर फ्रॉम विच इस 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 बिन टेकन ठीक है जी ता दोस्तो यह ता वेरी इजी कॉच्छन हा ठीक है जी ता आ दिखो आहा वाला अंसर जड़ा अगला प्रेशन दोस्तो की है हाव डिट नरेटर फील टू सी हसन इन हर हॉफिस ठीक है जी मतलब दोस्तो हसन अपने दफ्तर बीच देखके दोस्तो जड़ा है अपना कहानीकार नू कि मैं महसूस होया ठीक है जी ता एदा अंसर दोस्तो तुसी आहाँ देख साथ देऊ एदा अंसर आएगा दोस्तो शी वाज शॉक्ट टू सी हिम डोइंगा समाल जॉब ठीक है जी ता वह हैरान सी की जड़ा हसन सी हो एक छोटी नोकरिया मतलब छोटा जड़ा है जड़ा ह कर रहे सीगा तो उसने अड़्वाइज दिता शी ट्वाइज हिम तो गिव अपिस लेजिनस वर्क हाड राज इन लाइफ ठीक है जी ता है यह अंसर हो गया इस दा ठीक है जी ते अगे दोस्तो अपना वाई कुड नॉट दा नरेटर इटेफाई दा स्ट्रेंजर आलों फ ठीके जी मतलब दोस्तों एदे विच एही क्या होया बा कि कहानीकार अजनिबी दी पहचान क्यूं नहीं कर सक्या हालां कि ओह जाने है पहचानिया जा बदा सी ता दोस्तों एदा अंसर देख साथ देओं आही अपना प्रशन है न हाँ जी वाई कुड़ नॉट दा निरेटर अ स्टूडेंट ठीके जी अनलाइक अ स्टूडेंट ही वाजर 35 फैट एंड वल्ड ठीके जी मतलब दोस्तों एदे विच एही या जड़ा अपना इहे दूसरा प्रशन है एदे विच एहूल कि हिया कि ओह उस दी पहचान नहीं कार सकी क्यूंकि एक विद्यार्थी दे उल ठीके जी ताहिज अंसर हो गया तेहून दोस्तों अपना इस तो बाद कोई भी प्रशन नहीं है एह अपना सारा ही सॉल्ब हो गया तेहून दोस्तों तीसरा की है तो अड़ा तीसरा देखो रीडिंग दा लाइन गिवन से बिलो एंड अंसर दा कॉश्चन फॉलो ठीके जी मतलब दोस्तों हाजडियां तो हड़ियां हेटा दितिया ना लाइना नू पड़ो आते हेड दिते सवाला दे जवाब तो दोस्तों देखो कि ये I am the heat of your heart on cold winter night ठीके मतलब दोस्तों की लिखे है दे विच्च हां जी कि बाई देव ठंड ठंडे सर्दियां दी रात नू तो हड़े चुले दी दोस्ताना रंगाना तो हनू गर्मिया दे सूरज तो परदा कर दी है ठीके जी the friendly shade screening you from the summer sun ठीके and my fruits are refreshing trouts ठीके जी यनकी गर्मिया ते मेरे फल ताजगी वाले जड़ेगे ड्राफ्ट हन ठीके जी ते क्यूंचिंग your thirst as your journey on ठीके जदो तुसी यत्रा कर होता तो हड़ी प्यास भुजोना ठीके जी ता हे तो आड़ा लिखियो यहला है न ता देखो उने दा प्रशन के निकल कर आ रहे है ता एवी असी दोस्तो लब लिया है ठीके जी आही वाला जेड़ा प्रशन है न तो आड़ा I am I am the heat of your heart ठीके जी ता देख लो दोस्तो आ यहना दे अंसर भी एसी लब्बे होया ठीके जी आ देखो थल्ले ता होना पतो हमनू सबतो पहला कॉशन देख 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 अपने कॉशन पर दिविच पहला कॉशन की यह दोस्तो एथे यहने की दोस्तो जंगल सानू गर्मी दे नाल नाल ठंड वी किमे दे सकदे हन ता दोस्तो देखो आही प्रशना न अपना दूसरा हाउ कैन दा वुड गिव अस हीट ऐस वेल अस कोल्ड नास ता दोस्तो एद अंसर आ जाएगा अपना दा वुड गिव अस फ्यूल विचवे ल टू गैट हीट दा लीफी बुराज़िस ऑफ ट्री गिव अस शेड इन समर ठीक है जी मतल्ट दोस्तो जिड़ हैगा फ्यूल in the line ठीक है जी, fine ना विच दोस्तों कहाणीकार ज़दा हैगा कौन है ठीक है घीक है जी कौन बिरांतकार कौन है ता दोस्तों अंसर देखो एदा आही प्रैसन कुछ यह न who is the narrator in the line ता देखो इथे चोथा प्रैसन है ता चोथे दा अंसर आएगा दोस्तो दौट इस दा स्पीक्कर इंधा लाइन स्फीtier है झाल डेशूत you यह जिये हं दोस्तो नहीं देटा हुआ देखेल नहीं विस नहीं दे जित्थ नहीं nggak देख्हो ठीके जी ता दोस्तों देखो किया हां जी the name of the poem is the prayer of the wood and its poet is anonymous ठीके अनोनीमोस तो मतलब दोस्तों उन्दा बा कोछ पता नहीं कि कौन हा ठीके जी ते दोस्तों हुन अगला प्रशन किये दे विच्छ नेम दा figure of speech used in second line ठीके जी मतलब दोस्तों कि दुजी line विच्छ वर्ते गये पाशन दे चितरदा नाम देओ ठीके जी ता आ देखो दोस्तों आही अपना प्रशन हा ना in second line ठीके जी इन दा second line ठीके जी ता इथे तीसरा प्रशन हा ता तीसरे दा अंसर दोस्तों इथे देख लो कि ये the figure of speech is प्रसनिफिकेशन ता है इस दा अंसर हो जाएगा अजसरे दूस्तों लब लगा है जी मैं कि हा देख लो and I have learnt to love with only my teeth झीत के अग्ये दोस्तों इथे हो वर भी हा लासट देख लो किया बोर्ट ठीके टेक है ता अस ने मैं लव ले लिआ तौन दोस्तों मतलब भी हान्ना है दो ना प्रशन होजिके उप्छी अ क्यु प्रश गुड रिडेंस टू से गुलैड टू मीट यू विदाउट बिंग गुलैड एंड टू से इट बीन नाइज टॉकिंग तू यू आफ्टर बिंग बोर्ड ठीक है मतलब दोस्तो मैं अलवीदा कहना भी सिख्या है जो दो मेरा मतलब है कि गुड रिडेंस तो हनू मिलके खु अधे एहे कहे भीना बोर होन तो बाद तो हड़ी नाढ गल करके चंगा लगया ठीक है ता होन दोस्तो प्रशन देख देहां सब पहला प्रशन कि ये दोस्तो वट हैस दा पोईट लर्ण लर्ण टू डू विद्ध हीस फीलिंग ठीक है जी मतलब दोस्तो कभी अपने पाव अब नल की करना सिख्या ठीक है तो सब्सक्राइब दोस्तो आधे अपना प्रशन प्रशन हां जी कि ये थे आही प्रशन सी अपना की सी गई एक वरी दुबारा देख देहां मैं पूल गया हां जी वत हैस दा पोईट लर्न टू डू विद इस फीलिंग सीड़ी ता आधे अहाँ प्रशन अपना ठीक है दूसरा एदे विच्छ ता एधा अंसर हैगा दोस्त दोस्त तपिकर has learned to hide his feeling ठीक है जी ता जिड़ा his पिकर आ उसने अपना मतलब अपनी फीलिंगा नुच पौना जिड़ा है सिख्या है he has begun to behave quite contrary to what he feels ठीक है जी मतलब की भई जिड़ा ओहो महसूस करता है उस दे बिलकुल ओहो उलट बिहार करन लग पया है ठीक है जी तेहे इस दा अंसर हो गया तेहों न दोस्तों अगला प्रशन देख देया है अगला प्रशन की ए थे अपना हाँ जी अगला प्रशन है दोस्तों हाँ जी ए बड़ा हो गया थी गाँ वट काइंड ओफ लाइफ इस दा पोईट लिविंग ठीक है जी कभी कहो जेहा जीड़ा है जीवन जी रहा है ठीक है ता दोस्तों अंसर देखो ये दा की है हाँ जी आँ देखो दोस्तों आही प्रशन है अपना वट काइंड ओफ लाइफ इस दा पोएट लिविंग, तो दोस्तों एथे अपना इह डी प्रशना, तो दी दा अंसर देखो, दोस्तों, दा पोएट इस लिविंग अ सुफेरिकल काइंड ओफ लाइफ, अगला प्रशन दोस्तों की है, गिव दा नेम अफ दा नाम दसो, ते पोएट दा नाम दसो, ठीके जी, कौन कवी, केडी कवीता है, ते केडी कवी है ना दे, तो दोस्तों देखो, यह दा अंसर आवा, दा नेम ओफ दा पोएब एज़ वन्स अपौन अटाईम, ते गेबरिय लोकारा ऐस दे जड़े हो गया, यह दा आँली अटित, ठीके जी, यह दा अचलो, ulू, दे जब दोस्तों, आई देखो दोस्तो, आएए प्रशन हा न, what is the meaning of lying with only my teeth ता दोस्तों इते सी या ता सी दा अंसर देखो it means he law ठीक है जी it means he law by way of show ठीक है जी यनिकी दोस्तों इता मतलब है कि उहो दिखावे दे तरीके नाल हा सदा है ठीक है जी in other words he law artificially ठीक है जी दुझे शब्दा में चोहो नकली तौरते हा सदा है ता यह इस दा अंसर हो जाएगा तो हून दोस्तों पार्ट तीसरा है राइटिंग आ दिखेंगे चोदा मार्स देते हैंगी यहे ता देखो दोस्तों प्रेसी ठीक है अभी मैं दोस्तों लब लईया जी में कि तुसी आहाँ देख साथ देऊ आँ देखो आही है न obedience is the habit of doing what are told to do ठीक है जी ता आभी मैं लब लईया ता हून दोस्तों एदा solutions इदा पा देखांगे ठीक है ता देखो दोस्तों एदे मतलब इदे प्रेसी दी विच तुसी की का रहा हुंदा तो हुन्हों पहले मैं दास देना ता यह जी यहां में लईना हून थ यहां रिखनी है प्लस दोस्तों इदे विच ने इसनुन पढ़नतों बाद तो हुन्हों पता लगेगा कि यहां देख साथ देऊ ठीक है यहां दोस्तो टाइटल लिख देना यानि कि हैडिंग की वह अंटरी आई दी ते प्रेसी जो कि दो तेन चार लाइना जड़ी हैं इस तरह लिख दिन लिख देनी यहां ओधे बेचो ही चाक के बाकि दोस्तों में पॉइंट्स भी तुसी लिख तुसी एक काम करणा भा तुसी इस तरह करो अहाँ प्रेसी पहला सब्सक्री को धहित्ति चलो के इस पढ़ना सब्सक्राइब देखो दोस्तों इदे मेन पॉइंट्स की लिखे हो इन्हें ताइद विच दोस्तों इठाएगा सब तो पहला मेन पॉइंट्स पहला लिखे है का Obedience is a good habit ठीके जी आग्याकारी एक चंगी आदत है It is not only easy to learn but also necessary ठीके जी यह ना सिर्फ सिखना असान है It is equally necessary in every walk of life ठीके जीवन दे हर खेतर विचे है बराबर जरूरी है There is a reason behind every act of obedience यानिकी दोस्तों आग्याकारी दे हर काम पिछे कारण हुनदा है अग्या दोस्तों God's law must come first ठीके परमेशमर दा कानून पहला उना चाहिदा है ता देखो दोस्तों टाइटल यानिकी सिरलेक या हैडिंग में हैडिंग की बनोगी दी the habit of obedience मतलब आग्याकारी दी आदत ठीक है ता इदा प्रेसी हुन दोस्तों देखो की बनेगी ओदे बिचो ही तेंचार लाइना जड़ी ये तोसी पड़या ना अग्याकारी एक चंगी आदत है ठीक है ये ना सिर्फ सिखना असान है सगो जुरूरी भी है यानिके दोस्तों जीवन देहर खेत विच उच अधिकारियां दी आग्याकारी जरूरी है ठीक है ते देर इस रीजन बिहाइंड आग्याकारी देहर काम पिछे कारण हुन दा है ठीक है ओडिएंस अबडेंस त्यों गोड इन दा फिस्ट लौ ठीक है ओडिएंस मतलब दोस्तों बिचे है राब दा आग्याकारी पहला नियम है ठीक है इस अ पर्सन टैल अस तू डू रॉंग ठीक है जी यानि कि जेकर कोई व्यक्ति सानु गलत काम करने नहीं कहनदा है, ठीक है जी, ता मतलब उस दी अन अग्याकारनी जड़िये करनी चाहिए दिये, गौड, गौडस लौ मस्ट कम फस्ट, ठीक है जी, परमेशमर्दा कानून पहला आउना चाहिदा है, तो दोस्तों यह इस दा हो गया, जो कि मैं तो हनूँ पूरा-पूरा समझावी दिता, इस दा अंसर है, पहला तुसी आहा लिख देओ, फिर आहा लिख देओ, आहा तुसा लिखना मतला लिख देओ, नहीं था, छड़ भी साख देओ, बाकि दोस्तों यह वर्स किनने ने, 57 ए वर्स ने, यह भी इक हो गया, ठीक है, जी ता दोना देओ, तुसी कोई एक करना होगा, बड़ दोस्तों अपा तो हडी त्यारी करा रहे हैं, ता अपा दोनों ही जड़ा हैगा करांगे, ता दोस्तों सब तो पहला अपनी देखो कि यह राइट एन एप्लिकेशन, ठीक है, जी, राइट एन आफ यूर स्कूल रिक्वेस्टिंग हिम तु ग्रांट यू फुल फी कंशैशियन एंड सम हेल्प आउट अफ दा स्टुडेंट एड फंड ठीक है अपने स्कूल दे प्रिंसिपल नुग के जड़ा है अब बिने पतर लिखो आते उस जड़ा है विद्यार्थी साहता फंड विच्चे तो हनु रियात आते कुछ मदद देंड दी बिनती करो ठीक है ता दोस्तो चलो देख देया इस दा अंसर भी ता दोस्तो देखो आही है न तो आड़ी फुल फी कंशैशियन एंड सम हेल्प आउट अउट अफ दा स्टुडेंट एड फंड ता आही सेम हा तो फी कंशैशियन एंड सम हेल्प आउट अफ दा स्टुडेंट एड फंड पूरी फीज दी रया ताते विदियार थी सहता फंड विच कुछ मदद ता दोस्तो देखो सर आई हम स्टुडेंट आफ प्लस टू क्लास इन यूर स्कूल ठीक है मैं तो आड़ी स्कूल विच प्ल प्लस टू जमात उच स्थान प्राप मतलब पास करके मतलब मतलब फस्ट आके दोस्तो पास किती है ठीक है जी I want to bring to your kind notice मतलब मैं तो हटेते आनवेच जड़ा हैगा लिवना चांदा हां कि I am facing a problem in paying the school fees I have a serious financial problem ठीक है जी कि मैंनू स्कूल दी लिवना चांदा हां कि मैंनू स्कूल दी यां फिसा दा पुकता अनकरण बेचे एक समस्या दा सामना करना पैरहा है ठीक है ते मैंनू गंबीर वित्ती समस्या है मतलब फिनेंशल प्रापलम मा ठीक है जी my mother is a petty color in office ठीक है मतलब दोस्तो एदे बिचे है कि my mother sorry my mother नी my father sorry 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 दोस्तो my father is a petty color in office ठीक है जी म स्कूल my father can't afford to pay our school in pay our school fees ठीक है जी मतलब दोस्तो एही है कि उना कोल जड़ागा आमदन्दा जड़ागा कोई वाद्दू सरोत नहीं है मेरा छोटा परा आते छोटी पैन भी इसे स्कूल विच पढदे हान मेरे पिता जी जड़ागा साठे स्कूल दी फिस अदा नहीं कर सक ठीक है जी अगे लिखे है दोस्तो आई देर फोर रिक्वेस्ट यू टू ग्रांट मी फूल फी कंसेशियन ठीक है जी मतलब दोस्तो इस लई तो हनू मेनू जड़ी है कि पूरी फीस दी रहत देन लई जड़ागा बिंती करदा हाँ इट विल बी काइंड आफ यू गिब म माई स्टड़ी एट दा स्कूल आई शेल वी ग्रेट पूल टू यू टू यू फोर दिस काइंड एक्ट ठीक है मतलब दोस्तो तो हड़ी मदद मेनू स्कूल विच अपनी पड़ाई जारी रखनते योग बनावेगी इस तरह दे कम लई मैं तो हड़ाता अनवादी हो यू लिव एट मॉडल टाउन मोगा राइट यूर राइटा लेटर टू दा कमिशिनर ओफ यूर मुंसिपल कॉर्परेशन कंप्लेनिंग अबाउट इंसेनेंटरी कंडिशन इन यूर लोकाल्टी मतलब दोस्तो यू यू चेहिया कि एक पत्तर लिखो तो हड़े मुंसिप के बिच जड़ी के बिगटर हैं स्थितिया नूँ शिकायत करते हुए दोस्तो अपने नगर निगम दे कमिशिनर नूँ दोस्तो ठीक है जी एक पत्तर लिखो ठीक हो ठीक है जी ता मतलब तो हड़े इलाके देबिच हो नूँ कोई भी कंडिशन हो सक दिया खराब हो रही ह ते एथे तुसी अपनी सीटी दा नाम लिख लेना भा ठीक है ते उस्तो बाद दोस्तो किये अपना लुध्याना सीटी मार्च जड़ा है का दोस्तो अपना चोबी दोजार तेई ठीक है दा कमिशिनर मुंसिपल कॉर्परेशन जिलंदर सब्जेक्ट किया दोस्तो विच लेवना चोब्दा हां की साधी इलाकी विच जड़ेगे विगडे हलात हां ठीक है जी ते दिस इज परहपस दा मोस्त नेगलिक्टक आजी नेगलिक्टट लोकाल्टी अफ दा टाउन दा लेन्स आर लिटर्ड विद शिविपेज देर आर हिपस ओफ गैर्बेज मैल दा लोकाल्टी हैस बिकाम ब्रीडिंग प्लेस ओफ मॉस्किटो एंड फ्यल से देर इज एवरी पॉसिविल्टी देत सम एपिडेमिक लाइक मलेरिया और कुलेरा में सब्रेड हैर मतलब दोस्तों मैं दास देना की किये लिख है देखो मतलब मैं तो हड़ेते हां मतलब सब्सक्राइब dunya साथ नहीं है कोई कोडा बहन कदे भी इसनों साफ करन नहीं नहीं ओदा है कोडे द तेर तो भदबू ओंदी है इलाका मिख जड़ा हैगा हो मक्षर ते मक्षियां दाड़ा बन गया है इतने मिलेरिया हेजा बारगी जड़ी है बिमारी फेलंड़ी जड़ी है पूरी सबावना है अगे दोस्तों देखो कि एग है we request to use to use good office to get things done on a priority base our regular sweeper should be deputed to clean the street and lanes our rubbish ban should clear the garbage everyday dirty supports should be separate with the pesticide to prevent out break of diseases मतलब दोस्तो असी तो अनों बेंती कर दे हां कि तुसी अपने चंगे दफ्तरां दी वर्तों कर दे होए पहले दे आरते दोस्तों काम करन लई है काम करन लई करो ठीके जी ते गलियां दी सफाइल दोस्तों नेमत सभी पर ताइनात किता जाना चाहिदा है ठीके एक कूडा वेन हर रोज कूडा जड़ा है गावा साफ करे ठीके जी ते बिमारी दे फेलन तो बच्चनली दोस्तों गंदे स्थाना ते कीट नाशक ता छिड़का करना चाहिदा है ठीके जी यानिकी होपिंग दा परमोट एक्शन यानिकी तुरंत करवाई दी उमीद विच योर फेथफिली यानिकी तो हड़ा बफादार एक्स वाई जड़े ते तुसे अपना नाम लिख देना आवा थे दोस्तो हुन अगला अपना छेमा प्रशान एक्स्प्लेइन दा फॉलिंग निउस्वेपर हैडलाइन इस नोट मोर देन पंदरा तो वीवर्स मतलब दोस्तो की है हाँ जी मतलब एद विच न एक सुर्खियां लिखनी है उन्देने जिमें है हैडलाइन पंदरा भी था दोस्तो हेडलाइन लिखनी है तो दोस्तो आवी जडी है मैं लब लई है तो दोस्तो आ देखो अपना वान प्यम वोपस टू परवाइड electricity for every home 2022 ठीक है देखो देखो दोस्तो एक्स्प्लेइन की सतरह दिया थी सपश्टी करन देखो दोस्तो प्राइम मिनिस्टर वोप that electricity will be provided to every home by the year 2022 ठीक है जी पर दा अनमंत्री ने वादा किता कि साल 2022 तक हर कर विचे जड़ी हैगे बिजली पहुंचाई जावेगी ता दोस्तों इस तरह दूसी इस दा लिख देओ अगला दोस्तों तो वड़ा की है write an email to your friend inviting to spend summer vacation with जड़ा हैगा करो जिस विचे उसनों जड़ा हैगा तो हडे नाल गर्मी है दिया चुटियां भिताउन दा सद्धा देओ तो दोस्तों चलो देख देए आए दाला भी ता दोस्तों देखो आहीए न तो आड़ा write an email to a friend inviting him to spend a summer vacation with देए यू ठीक है आई सीगा तो दोस्तों देखो किस तरह तुसी लिखना भास सब तो पहला था है line मार लेनिया जिमे क्या मारी हुई है न ने एक बारी format देख लो दोस्तों इस तरह line मार लेनिया उस्तों बाद दोस्तों फेर तो यहाँ ने ने जिमे की सेंड सेव ड्राफ्ट डिसकार्ड ता देखो टू ठीक है जी तू मतलब जिननों तुसी पेज रहे हैं अपड़े फ्रेंड नू फ्रॉम जीदे द्वारा पे जी जारी है यहन की तो हड़ी इस बिन कलोज्ट फोर समर वकेशन में नू पता लगा है कि तो हड़ा स्कूल गर्मिया दे छोटी कारण बंद हो गया है ठीक है आई इन्वाइट तू कम शिमला तू स्पेंड यूर हॉलिडेज विद अस ठीक है मैं तो हनु जड़ हैगा साधे नाल छोटियां भी तॉन शिमला और दा सद्धा दिन्दा हाँ दा वैदर हेर इस वेरी प्लीजंट इत्थे दा मौसम जड़ागा बहुती स्वाबना है इफ यू कम हेर विल वी शेल इंज्वाइट तूगेदर ठीक है जी जेकर तूसी एथे आयता सी कठे अनंद मानांगे वी शेल वंडर इन दा सब्सक्राइब करेगा एह तो हनु सुन्दर ठीक है यू करेगा एह तो हनु सुन्दर दुनिया विच ले जावेगा तूसी बोरिंग रुटीन जीवन नुप ओल जाओंगे मैं तो हड़े ओन दी उडिक करांगा सुरिंदर कुमार ठीक है इस तरह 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 बाकी दोस्तों सेंट सेव ड्राफ्ट डिसकार्ड तुसी इस तरह लिख देना वाद तेहून दोस्त जीड़ा हैगा चेंज इंटू कंप्लेक्स सेंटेंस देविच कनवर्ट करना वा ता दोस्तों देखो एदा जिड़ा हैगा आजाएगा अपना दा थीफ कंफेस्ट हिस क्राइम ता दोस्तों यह इस दा अंसर हो जाएगा ठीक है जी अगर तो हनू लाग दा कि कुछ हो और बंड़ना चाहिएगा तो तुसी मेंनों कमेंट बाक्स से बिच दास देओ तो एग्गे है दोस्तों इट वास टू कोल्ड टू गो आउट ठीक है जी यहनिकी दोस्तों जान लई एह बहुत ठंडा सी ठीक है जी ता एदा अंसर दोस्तों देखली ने या हाँ जी ता सॉरी दोस्तों एदा जिड़ हैगा दा थीफ सोरी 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 एक गलती होगी ठीक है जी आज अपना प्रशन सीगा है ना पहला वड़ा है दा थीफ कनफेस्ट इस क्राइम ता आत अपना प्रशन ही सीगा सोरी ठीक है जी एदा अंसर दोस्तों अहां बनेगा सोरी मैं देख् too cold to go out यानि की जान ली जड़ हैगा बहुती ठंडा सी ता दोस्तो एदा अंसर देख लिने या ता आ देखो दोस्तो एदा आएगा दोस्तो आही प्रशाना तो हड़ा ठीके जी it was so hot ठीके जी एथे दोस्तो अपना एक काम करना तुसी एथे गलती नल hot लिख्या गया बा एथे cold आऊगा क्योंकि तो हड़े प्रशन पत्तर देविचे तुसी देख साथ देओ हाँ जी cold ठीके जी ता दोस्तो तुसी एथे hot नी लिखना हैगा ठीके जी एथे cold लिखना बाई it was so ठीके जी cold एथे cold कर लो दोस्तो ठीके जी cold that one could not go out ठीके जी ता ही इस दा अंसर हो गया एथे hot नूँ कटके cold कर लेना ठीके जी ते हाँ अगला दोस्तो देखो कि यह प्रशन Roberts said you must learn your scriptures ठीके जी Roberts ने कहा कि तो हूनु अपने गरंथा नू जड़ाएगा सिखना चाहिदा है ठीके जी ता चेंज दा नरेशन आहे ठीके जी ता दोस्तो चलो देखो इदा अंसर चेंज दा नरेशन ता ही अपना प्रशन आ ठीके जी Roberts said that we must learn our scripture sorry एह अंसर आतो अड़ा अंसर ही आतो अड़ा सिद्धा क्योंकि प्रशन देख लो दोस्तो प्रशन की सीगा अपना एद विच दोस्तो आदेखो said तेहा कॉम्मे वगारा लग्य होई सीगे यहनू हटा के दोस्तो यहना ने दैत ला दिता आये ठीके जी ताहिं है इस दा अंसर हो जाएगा ठीके जी तेहुन दोस्तो अपना अगला प्रशन की यह थे हाँ जी अगला है दोस्तो तो अड़ा फिलिंग दा ब्लैंक विद सुतेवल डिटर्मिननस ठीके जी यहन की दोस्तो जड़ा हैगा टुकवे डिटर्मिनस नाल जड़ा हैगा खाली थाँ पर होता देखो दोस्तो किया अपना डैश प्यूपल पेड होमेज टू दा डिपार्टेड लिटर ठीके जी सेबरेल आउगा यह फिर एनी आउगा ता दोस्तो एथे जड़ा हैगा अपना सेबरेल आएगा यहन की कई ठीके जी कई लोकाने जड़े हैगा बिच्छडे आगउनु श्रदांजली पेट किती अगे है दोस्तो ही ड्रेंक दा ता दोस्तो एथे जड़ा हैगा तो अनू दिखा आवी दिन ना आदेखो दोस्तो सेबरेल आएगा सेबरेल पीपल पेड है मोहमेज टू दू दा अगे दोस्तो फिलिंग दा ब्लैंक सेबरेल इंफिनिट और पास्त टीके जी तरह दोस्तो फेला की देख टू साथ दीट अन्सर देख लिने आँ आद को दोस्तो एदा जयागा दा ओर्डर्ड़ टू मूब वर पास्त ठीके जी ता यह थे दोस्तो तो दू भी और फिल्ग अगे दोस्तो डॉन्ट गेट आफ दावेखल थीकर यहनिकी दोस्तो बहान तो न उत्रों ठीकर जी तेफ लॉन्टक किया जाएगा हां जी ता आए देखलो अपना ही प्रशन न दॉन्ट के येव सेब्दा बोट या फिर दोस्तों एदा ये भी बान सागता बास समोन है जब्दा बोट ठीके जी ता इदा किया आएगा तुसी मेंनू कमेंट पॉक्स देबीच दासेना चेंज दा भुवाइस आहे ठीके जी उपर देख साथ देओं या ता दोस्तों अपना हां जी के समोन हैस दा सेब्दा बोट दोस्तों दोना देविच को एक आएगा तुसी अगर तो हनू लादा कि कोई तीसरा भी है ता तुझ मेंनू कमेंट पॉक्स से बिच्चे दास देना ठीक है ते दोस्तों अगला की ये थे हां जी ता इही हो गया हां जी होन है दोस्तों अपना पाठ पंजमा लिटरेचर आ पच्ची मार्श दी है गी ये ता देखो दोस्तों सब्तों पहला कि ये सेंट्रल आइडिया आउफ एनी वन अव दा फॉलिंग पोयम ता देखो ओन फ्रेंडशिप ठीक है होन सेंट्रल आइडिया कर रहे हैं ओन फ्रेंडशिप दा ते दा र पारे दस दी है इथे थले पंजाबी भी लिखिए या इजी हो गया अपनों होर समझन दे बिच्च ठीक है ता देखो दूसरी लेंड किया आफ फ्रेंड इस अ गौड गिफ्ट टू अस ठीक है जी यनकी दोस्तों एक मित्तर जड़ हैगा सानू परमात्मा दा दिता होया तौफा है ठीक है जी आफ फ्रेंड इस गौड वे टू मिटिंग अवर रिक्वाइर्मेंट्स ठीक है जी यनकी दोस्तों एक मित्तर इस तरह दा साधन हुंदा है जिस दे द्वारा प्रमात्मा साधियां जरूरता नू जड़ हैगा दोस्तों किया पूरियां करदा है ठीक जी यनकी दोस्तों की लिखे दोस्तों आप फ्रेंड इस फ्री टू एगरी और डिस अगरी विद अस एनी पॉइंट ठीक है जी वी दू नोट डिकलेर आवर लव फोर अवर फ्रेंड ठीक है जी मतलब सानू अपने मित्र दे प्रती जड़ हैगा प्यार दी कोशना करनी न अपना दिल खोल सकते हैं ठीक है जी यही लिख्या है जी विच्छे अगे दोस्तों ही कैने रीड अवर थावट्स इवन इफ वी दू नोट एक्स्प्रेस तैम वी कैन ओपन अवर हाट तो फ्रेंड एंड फ्रेंड कैन शेर अवर जोई एंड सारोज वेन आवर फ्रेंड अवर फ्रोम असे वी रिमेंबर हम फोर हिस बेस्ट क्वालिटी फ्रेंड इनेबल तो सट्रंथन अवर स्प्रिचल बॉंड ठीक है जी मतलब दोस्तों इस विचाहिए कि साध्या मित्र जड़ेगा साध्य विचारा नू जान लेंदा है चाहे इस नू परगट करिये या फ समक बंदन नू मजबूत बनोंदा है यानकी सट्रंथन अवर स्प्रिचल वॉंड ठीक है तो दोस्तों देखलो अंसर तो आड़ा सेंट्रल आइडिया था था थल्ले दोस्तों यह थी पंजाबी भी पहला ही दित्ती हुया ता दूसी यह थो भी इसनू रीड करसा देऊं स the choice making in life ठीक है यही कवीता जीवन विच उदेश दा चुनाव करन तेदारित है ठीक है ठीक है जी चौइस आफ बट ईॉन्दों को मैन शो एफ तो अवर मन सेलाइफ ठीक है यही आदमी दी सारी जिंदगोनी दोस्तों पर वावित्क करता है another idea in the poem is that cannot achieve extraordinary things by taking ordinary course ठीक है जी मतलब दोस्तों कि ये कविता विच्चे दोस्तों एक कोई जड़ागा विचार है कि सदारन रस्ते ते मतलब अकर कोई बंदा चलदा है ता हो दोस्तों आदमी और सदारन उपलब्दियां जड़ी है गया ने हासिल जड़ागा दोस्तों नहीं कर सकता है ठीक है जी ते अगे लिख्या है दोस्तों अपना अजिच्चे दोस्तों सर्फ सदारन आदमी जड़े है गया मतलब बेकार जे या फिर दोस्तों किसे पिटे तुसी इस परकार कैसा कहा देओ किसे पटे रस्ते जड़ा है गबा ते मतलब चलदा है ठीक है जी ग्रेट सॉल्स आल्वेस प्रेफर टू ट्रैट द न्यू तो इसनों भी रीड कार सकते हूं ठीक है जी तो अगला देख देख दें कि यह प्रशन उपतर ने तो दोस्तों देखो प्रशन कि यह सब पहला नॉमा प्रशन है तो अधिक पहला प्रशन है वाइड डा टू बॉइज वर्क एंड लेसली ठीक है जी दोनों लड़के लगात ओर फन मतलब दोस्तों कि यह अनात ठीक है जी या फिर यह तीम कहे सकते हूं ठीक है जी त्यक हिए थे या ओफर नवड अफ्टर्श संसार विच गडला दौस्तों louok commerce कोई नहीं से थिकक है जी दे they had a sister who was suffering tubercles of the spine ठीके जी ता उना नू अपनी पैन दे डक्टरी खर्चे लिए दोस्तो पैसा चाहीदा सी ठीके जी दे निड़ेड मनी for the medical expenses of her treatment so they worked endlessly ठीके जी जो की पिठ दे तपेदिक तो पीड़त सी इसली दोस्तो लगातार जड़ेगा काम कर दे सांँ ठीके ता है इस अंसर हो गया अगला दोस्तो प्रशन की अपना describe narrator meeting with the हसन parents ठीके यहन की दोस्तो कहानिकार दी हसन दे माता पिता नल मीटिंग दा वनन करो ता दोस्तो चलो देख दे अंसर आहीए न प्रशन describe the narrator meeting with the हसन parents तो देखो दोस्तो की है हसन वाज इर्यगूलर इन इस स्टड़ी ठीके जी हसन लगातार अपनी पड़ाई नहीं करदा सी ठीके जी दा नरेटर कॉल्ड his parents she told them that हसन वाज नोट रेगूलर इन इस स्टड़ी ठीके जी कथा कार यान की कहानिकार ने उस दे माता पिता नू बुलाया उसने उस दे माता पिता नू दस्या की होपनी पड़ाई लगातार नहीं करदा सी ठीके जी तेगे लिखे दोस्तो हसन फादर डिड नोट टेक द जू आ गए दे बलेम इच अदर फोर हसन नेगलिजेंस यान की दोस्तो ओना ने हसन दिलापर बाई ले एक दुझे उते जड़ाई गया दोश लगाए ठीके जी ते उस बाद दोस्तो किया है दा मीटिंग एंड़ फ्रूटलेसली मीटिंग जड़ाई गवा बगार नतिज दे खतम हो गई ता है अंसर हो गया अगला दोस्तो प्रशन की ए अपना वाई डिड़ जेल अथोर्टिस डिसकॉंटिन्यू सम अफ देर प्रैक्टिस अफ बैड ट्रीटमेंट ठीके जी मतलब दोस्तो कि जेल अधिकारिया ने माड़ेस लूक ते अपने कुझे अब्यासा प्रशन की ए अगला दोस्तो प्रशन कीये है अन्सर देखो ये तो, अही प्राश poreशना तो या अटा, अन्सर देखो कि ये, आ मिलिनियर बिजनस्मैन नेम्ड थॉमस वेन तो बैंक ठीके मतलब स्थूमस ना दा एक क्रोडपती वापारी नियुवेर्ग शेहर दे एक bank विच गया ठीक है, he took a loan of 5000 dollar for a few days, ठीक है जी, मतलब दोस्तो जड़ा हैगा बाँ, उसने 5000 जड़ा हैगा करजा कुछ दिना वास्ते लेया, ठीक है जी, ते अगे दोस्तो की लिख्या है बाँ, as a security for the loan, ते दोस्तो मतलब की हिया, as a security for the loan he gave his car and all the car related papers to the bank, ठीक है, मतलब लोन दे security दे तो औरते दोस्तो उसने अपने car, आते कार दी चाबी, आते कार दे जरूरी जड़ा हैगा कागच पतर बैंक नूं दे दिते ठीक है जी, the car was taken to the underground garage of the bank, ठीक है मतलब दोस्तो उस दी कार नूं बैंक दे जड़ेगा underground garage, जो इचे जड़ा हैगा रख दिता he came back after two weeks, ठीक है जी, ता दोस्तो दो हपते बाद उसने अपने loan दी रकम जड़ी है गया ओह 15 डॉलर व्याद अदा कर दिता ठीक है जी, देख साते हूं दो हपते बाद दोस्तो जड़ा हैगा उसने, he turned the loan and 15 डॉलर इंटरस्ट, ठीक है जी he was one of the richest man of America, ठीक है जी, यानि कि दोस्तो, उसने जड़ा हैगा उसने bank देदकार यून दसिया मतलब दोस्तो हो न, अमेरिका दा सब तो जड़ा हैगा, richest बंदा सीगा, ठीक है जी he made use of literal thinking, ठीक है जी ता उसने जड़ा हैगा दोस्तो ये बिच की किता he made use of literal thinking, यानि कि उसने literal thinking दा use किता, ठीक है जी तो उसने बाद दोस्तो की, he told the bank official, ठीक है जी, उसने बैंक देदिकारिया न, दसिया की the bank official that by his way he got back his expensive car safe in the city of Newark, ठीक है जी, मतलब दोस्तो बैंक देदिकारी नू दसिया की, उसने जड़ा हैगा, पार्शप सो चनाल, उसने Newark शहर विच अपनी महंगी कार नू मैफूज हालत विच रखेया ता, है इस दा अंसर होगे, अगला देख देख देएं, ते दोस्तों, हून तो अड़ा दसमे प्रशन दे विच्चवा, why did रामलाल वाइफ agree to send भोली बट नॉर, नट not her other daughter to school, ठीक है यानि कि रामलाल दी पतनी पोली नू पर दूसरी आति यानू नहीं स्कूल पे जन लई सहमत क्यों हो गई, ठीक है ता, दोस्तों, अंसर देखो एदा, आही प्रशन हा न, ता, देखो दोस्तों कि यह रामलाल कंसल्टेड his wife about sending their daughter to school, ठीक है रामलाल ने अपनी आति यानू स्कूल पे जन बारे अपनी पतनी नाल सला किती, ठीक है रामलाल's wife thought that if girl went to school no one could marry them, ठीक है जी यानिकि दोस्तों, रामलाल ने जड़ी पतनी सोच दी सी कि जेकर लड़किया स्कूल जान गया, ता, उनना नाल कोई व्यान नहीं करेगा, भूली, head and अगली face, ठीक है, पो लीदा जड़ा हैगा, पद्दा चहरा सी, ठीक है, she lacked sense, ठीक है, उसे कोड़ अकल दी काट सी, there was a little chance of her getting married, ठीक है जी, उसे दी शादी होन दी असार नहीं सान, so, रामलाल wife agreed to send her school, ठीक है जी, इसलिए दोस्तों, जड़ा हैगा, रामलाल दी पतनी, उसनों स्कूल पे जनरली सहमत हो गई, ते इस दा अंसर हो गया, अगला दोस्तों प्रशन किये कि, what solution did data finally, data finally come with, ठीक है, यानि कि data नहीं आते बिच्चे की हल कड़िया, ता दोस्तों अंसर देखो, या प्रशन, ते इस दा अंसर देखो, दोस्तों कि data took a calculated risk, ठीक है जी, data निक सोच्या विचार्या खत्रा लिया, ठीक है जी, ते he bought down an old, ठीक है जी, he bought down the old wooden box in which he had keep all the unclaimed photographs, the box was full of cockroaches and spider along with old photograph, he searched our bonish photograph of another old man, मतलब दोस्तों दिविचे अहाँ भा एथे दा का मतलब की भाई, उसने लकरदा हो एक जड़ा हैगा पुराना बक्सा थल ले विचे जड़ा हैगा ले होंदा, जिस विचे उसने जड़ा हैगा सारियां ही गैर दावे वालियां तस्वीरां रखियां हुई बक्सा फोटों समेते दोस्तों नाल केड़े आते दोस्तों मकडियां नाल पर या होया सी उसने किसे जड़ा हैगा बा किसे होर बजुर्ग आदमी दा दोस्तों जड़ा हैगा ब्राउन रंग दी फोटो लभी ठीके जी अगला दोस्तों प्रशन की है वट इस एजुकेटिव वैल्यू अफ बलाइंड डिफ और लेम डे ठीके जी यनकी अन्य बहरे जा लंगडे होन दे दिन दा जड़ा हैगा दोस्तों अपना एजुकेटिव यनकी सिख्यात्मिक कीमत की है ता दोस्तों चलो देख दे अंसर देखो दोस्तों दिस डेज इनेवल दा चिल्रन तु अंडरस्टैंड दा डिफिकल्टिस फेस्ट बाइंड डिफ और लेम परसन इन दियार लाइफ ठीके जी इस एहे दिन दोस्तों बच्यां दे बच्यानू जड़ा हैगा अन्ने बहरे जा फिर लंगडे लोकानू जीव ठीके जी मतलब दोस्तों दिविच एही या की बई जड़ागा दिन खतम होन तो पहला दुख दिया से लिए तेथो तक की काट सोचन वाले नूँ भी सपस्ट है की सपस्ट हो जान्दी सी की ओहो ओनानू हर चीज विच मदद करन दी लोड महसूस कर दे हां ठीके जी ताही दोस्तों बस कंड़क्टर दे जड़े हैगा चरितर चितरन दा संखे विच वणनन करो ओन सिंग प्लीज दे विच जड़े हैगा बा ताह दोस्तों चलो देख देया इस दा भी ताह एवी असी दोस्तों लभ्या होया है ताह देखो आही या तो आड़ा प्रशन ठीके जी ड्राः ब्रीफ क्रेक्टर स्केच अफ दा बस कंड़क्टर इन यॉर अन वर्स देखो दोस्तों क्रेक्टर सकेच ये यही षिर्फू आ था नेचेर में ठीके जी या जी ये की कई दोस्तों बस कंड़क्टर खुशी पयदा करण वळा आते चंगे शुआ वड़ा आदमी he was full of patience, he never lost his temper, he kept his passenger comfortable, he was very helpful to his passenger, with elderly passenger, he was like a respectful son, with children, he was like a loving father, he cracked joke with young person, he took special care of blind and handicapped people, he was a gentle and soft-spoken, once he agreed to give the writer a good choice, he was a gentle and soft-spoken, once he agreed to give the writer a good choice, the bus ticket and the charge from him to fare later, once he trembled the writer toy, which caused him great pain, he apologized to him traveling in his bus, like getting a lesson in a good manner, ठीके जी, ता दोस्तों किया इद विचे ओहो अदर नाल नाल दोस्तों मिठा बोलन वाला सी, एक बार दोस्तों खुशी नाल लेखक नूँ बस दा टिकट देन आते, बाद विचे किराया लेंड ली मन गया, एक बार उसने लेखक दे पैर दा अंगुठा कुचल दिता, जिस इस चेप्टर दे विचे तो एक जिड़ा है गवा, एदा थीम देओ, ठीके मेन किया इदा विचे, इन सलेबरेशन ओफ बिइंग लाइव दा, ता दोस्तों चलो देख देया, आ देखो, आही प्रशन सीगा ना थीम ओफ दा चेप्टर इन सलेबरेशन ओफ बिइंग पार्ट्स ओफ हुमन लाइफ खुश या ते दुखी जड़ागा आदमी दे जीवन दे आंगहान ठीके जी, वन मस्ट ट्राइट टू फॉर्गट सफरिंग अन ट्राइट फाइंड जवाई, अपने दुखा नू पोल जाना चाहिदा है ते या ते वरतमान विचे दुखा यंग पूपल भू लाइक तू लीड़ चीरफूल लाइब, ट्राइट ब्रॉटर बर्नाड वस मोस्ट ओफन फिंकिंग अफ़ सफरिंग आप पेन, बट वन मस्ट गो गट ऑन विद दा बिजनेस अफ लिविञ, बिजनेस अफ लिविग ज़ुआ इन धारेट इस दा रिय सो्च दा रेंदा सी ठीके जी ते परसल विक दोस्तो आद्मी नूँ जिए unterstützen ति react gemacht उन्स-eunsam तेहुन दोस्तो अपना अगला प्राशन देखो कि आई हाँ जी प्रमा प्रश्न जा अबाउट 100B वाट सा ब्रीफ क्रेक्टर स्केच अफ मिस बीम, ठीक जी, मतल उसने जड़ा है अवा स्कूल स्प्थी दे नादा एक नवा स्कूल चालू किता। मतलब दोस्तो एक विच दोस्तो जड़ा ही अवा एधे न विदियार्थेनों चंगे इनकी तंडिंग्र कव 미च्चो शिख्ट। जान्दी सी दा रियल एम ओफ दा सकूल वास गिविंग दा ट्रेनिंग इन थाउटफूल हिमेनिटी एंड गुड सिटीजन्शिप एवरी चाइल्ड इन हर सकूल हैड वन ब्लाइंड डे वन लेम डे वन डिफ डे एंड वन डम डे सकूल दा मुख उदेश दवी चाइल्ड सिख्ध करना थे एक बच्चे दा था एक अन्ना होनता दिन एक लंगड़ा होनता दिन ठीके जी ते अपना एक बोले होनता दिन दोस्तो जड़ा था गुंगे होनता दिन होन्ता सी इस तरह दोस्तों की लिखें आ इनाने The children have a taste of misfortune इस तरह दोस्तों बदकिस इस तरह दरएड़े है गया बच्चे बदकिस्मी तो जानू हो सकदे हन As the result यानि की नतिजे बज़ो दोस्तों they learnt to be simphatic toward handicap people ठीके जी नतिजे बज़ो दोस्तों उनाने अपहाज लोकादिनाल हमदर्दी पर पूर होना सिख लेया सी मिस बीम वाजा इना एसेट टू सोसाइटी शी वांट टू पर्मोट नोबल आइडेस इन सोसाइटी ठीक है मिस बीम समाज देले एक पुंजी सी कि ओ समाज बेचे चंगे विचारा दा विकास करना चहुंदी सी ता है इस आंसर हो गया तेहों दोस्तों अपना अगला देख देख दें अगला प्रेशन की है जस्टिफाइदा टाइटल ओफ दा स्टोरी दा बुल बैनियत यानि कि दा बुल बैनियत अर्थ दा जड़ा है गबाँ है तो अगला जड़ा चेप्टर हा ठीके जी ता यह दा सिरलेख दे चर्चा करो मतलब दा में दस्टों की की सिए देविच ता दोस्तों देखो आही आपना प्रेशन दा बुल बैनियत दा टाइटल ओफ दा स्टो इस दे जड़ी है कि इस दे विशे ते प्रकड होनी चाहिदी है अधे कहानी दिये कट नावा ते प्रकाश पौना चाहिदा है ठीके दा टाइटल रेफर्स दा ओल्ड मैन इन दा स्टोरी ठीके जी ता इस लेख कहानी दे विच्च जड़ागवा बुड़े आदमी नाल ठीके जी यनिकी दोस्तों कि ये दोस्तों इता मतलब क्यों हो अपने जड़ागा जाती है दुख दा जड़ागा बोज दे थले दबया होया है तो इस एल्ड़ेस्ट सन करम सिंग रिसेंटली डैड ठीके जी उस दा वड़ा बेटा हाली विच जड़ा है दोस्तों करम मरिया है ठीके जी ते अगे दोस्तों ही एज टेक केर ओफ इस डॉटर इन लॉट एंड इस ग्रेंड सन ठीके जी उसने अपने पोत्य ते नू दा त्यान रखना है मान सिंग रैटली कंपेर हिम विद दा मिथिकल बुल हू केरीज ओन इटस हैड दा बड़न ओफ दा होल अ अब करें दोस्तों आएदा इवेचे तुसी अपने को बना के लिखते हैं कि करम सींग शींग शींग वोधी मौत हो जांदिया करम सींग बहुती बढ़ीया निशाने वाद सीगा ठीक है फिर मान सींग जड़ा है कारम सींग क्या था हुन्दा होनदा कि मौत तो पहला कि मे पेरे पेंड भी होके आई फिर इस तरह तुसी अपने कोडों बना के भी अलेख देवेदे विच जुरूरी नहीं कि यह ना जिन्ना का ही लिख्या यही तुसी लिखना वा अपने कोड़ों बढ़ा करके भी लख साकते हूं ताकि तो अनुए नंबर बदिया मिल जाना तो द पेपर देख लो एक दोस्तों मैं 203 दा जड़ा पेपर सीगा एक बोट ने अपनी साइट दे जा रही किता है वही मैं करा चुकिए हैं वह दा लिंक भी मैं दिस्क्रिप्शन वाक्स वेच देदिना तुसी ओभी जाके देख सकते हूं बाकि दोस्तों अगर तुसी चॉनन यह वाड़ा क्वेपर भी मैं पूरा सौलब करामा जीमें हजे एहे 2018 वाड़ा कराया ठीके जी ताथ यह वह भी वह इंपारट ट्व स्थार देविच भी है गेने बोर्ड दा यह प्रशन उत्तर हुं दे हैं जोकि बोर्ड देविचे आए हुं दे हैं ठीके जी ताथ उसी मे लिंक तोहिस्क्रिप्स बेड़े हम बीच्रा को एकशाम को कई अगा इसम्पल पेड़ और लिंक उनुद्सक्रिप्स्नी बीच मिल जएगा तुसी जाके देख सकतें। वाकि all the best to our day exam दे लई